नमश्कार अरुनाचल समाचार में आपका स्वागत है महमुरी शोभा आए बुलिटिन में सबसे पहले देखते हैं मुख्य समाचार प्रधानमंदरी नरेंदर मोदी जर्मनी के स्लॉस अल्माओं में आए जिट जी सेवन शीकर समेलन में परियावरन उर्जा जलवायू खादि सुरक्षा और स्वास्त विशे पर चर्चा में ले रहे हैं हिस्सा जी सेवन में विश्व के सबसे बड़े साथ देश कैनड़ा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जपान, युनाइटिट किंग्डम और अमेरिका शामिल विपक्षी दलो के रास्ट्रपती पत के उमीदवार यश्वन सिन्हा ने भरा नामंकन पत्र, संसतभन में स्री सिना के साथ कॉंग्रेस के राहूल गांधी, न्सीपी प्रमुक शरत पवार, समाजवादी पार्टी के अखिलेस, यादव माक्सवादी कमीनिस पार्टी के स विपक्षी दलो के कई नेता रहे मौजूद। प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने रवीवार को जर्मनी के मिश्वादी के म्यूनिक में भारतिय समुदाय को संबोधित किया। राश्टर की सफलता में प्रवासी भारतियों की सराहना करते हुए उन्हें भारत के ब्रैंड एंबसेडर की तरह काम करने की सलाह दी। आज भारत का हर गाउं ओपन डेफिकेशन फ्री है। आज भारत के हर गाउं तक बिजली पहुँच चुकी है। आज भारत का लगबहर गाउं सडक मार्च से जुड़ चुका है। आज भारत के 99 परसंट से ज़्यादा लोगों के पास क्लीन कुकिंग के लिए गैस कनेक्शन है। आज भारत का हर परिवार बेंकिंग व्यवस्ता से जुड़ा हुआ है। आज भारत के हर गरीब को पात लाख रुपे मुद्व इलाज की सुभिधा उपलब्द है। इन्फरमेशन टेक्लोलोजी में डिजिटल टेक्लोलोजी में भारत अपना पर्चम लहरा रहा है। दुनिया में हो रहे हैं रियल टाइम रियल टाइम डिजिटल पेमेंट्स में से 40% ट्रांजेक्शन भारत में हो रहे हैं। आज भारत देटा कंजम्शन में नए रिकॉर्ड बना रहा है। भारत उन देशों में हैं जहां डेटा सबसे सस्ता है। विपक्षी धलो के राष्ट्रपती पत के उमीद्वार यश्वन सिना ने आज नामांकन बत्र भरा। संसत भहन में स्री सिना के साथ कॉंग्रेस पार्टी के राहुल गांधी, राश्रवादी कॉंग्रेस पार्टी प्रमुक्षरत पवार, समाजवादी पार्टी के अखिलेस यादव, नैशनल कंफरेंस के फारुक अब्दुल्ला, त्रुनमूल कॉंग्रेस के अभिशेक प्रतियाशी द्रोब्दी मुर्म ने अपना नामंकन दाखिल किया था रास्ट्रपती चुनाव के लिए मतदान 18 जुलाई को होगा जबकि मदगड़ना 21 जुलाई को की जाएगी अरुनाजल प्रदेश के स्वास्त मंत्री आलोली बांग ने वैस्ट सियांग जिले के जनरल अस्पताल आलो में CT स्कैन मशीन का उध्खाटन किया इस अवसर पर विधाय केंतो जीनी न्यामर कारबक और जिले के कई अधिकारी मौजुद थे स्वास्त मंत्री ने कहां कि जिला अस्पताल आलो में CT स्कैन मशीन लगने से अब मरीजों को पासिखाट इटा नगरिया किसी अन्य शहर में नहीं जाना पड़ेगा उन्होंने कहां कि सरकार लोगों को बहतर स्वास्त सुविधाय उपलब्द कराने के लिए जिला अस्पतालों सामुदाइक और प्राथमिक स्वास्त केंद्रों में चिकित्सा सुविधायों का विस्तार कर रही है असम में मौसम साफ होने से बार की स्थी में सुधार हुआ है हाला कि अन्य इलाकों की तुलना में बरा घाटी में स्थी अभी थोड़ी गंभीर बनी हुई है सरकारी सूत्रों ने कहा है कि पिछले 24 घंटों में राज के 28 जिलों में 22 लाग से अधिक लोगों पर बार का असर पड़ा और पांच लोगों की मृत्य हो गई बार से अधिक प्रभावित कच्छार जिले सहीद बरा घाटी में राहत और बचाव कारे तेजी कर दिये गए है मुखे मंतरी हिमंद अबिस्व सर्मा ने बचाव और राहतकारी के निगरानी के लिए कल सिल्चर जिले का दोरा किया दो मंतरी परीमल, शुक्ल वेद और जैंत मला बरुआ राहतकारी उपर निगरानी रखने के लिए बड़ा घाटी में डेरा डाले हुई है केंद्रे जल शक्ती मंतरी गजेंद्र सिंग शिखावत ने कहा है कि अरुनाचर प्रदेश में विभिन चिनोतियों के बावजूद जल जीवन मिशन का कारे प्रगती पर है अपने एक ट्वीट में स्री शिखावत ने कहा कि हमारा जज़बा और हमारा विश्वास सभी बाधाओं को पार कर नियत समय में हर घर को नल के जरिये जल पहुँचाने के मिशन को पूरा करने में सहायक हो रहा है हमारा बारिस जादा रहता है इसके कारण से हमारा फ्रिक्वण फ्लड होता है और वोकिंग सेजन भी बहुत कम अगदा है कभी-कभी तो हमें यह ओंगोइंग इस्किम में भी एक ही इस्किम को कभी-कभी हैड़ दुबारा बनाना परता है उसके बाद बस्ती जो है देखने से एक पहार से दूसरी पहार चोर पे आदमी बसता है उसको आपको एक साथ बस्ती मालब कैटरिंग पानी प्रवाइद करने के लिए ताकि हमारा तकलिक होता है में जड़ से लिए कम में नाने स्वोडित कर ingredients को कभी होता हैा साथ बाद जी गारेक्श्सरह दूसरर्य का झाध कर द्रवाद कर दोनों घ्ल्त चांतम में इस्कैंने साथ से लगए बए्यान का पे छूव ने म को आज़ झां बदेवाल प्रम झाट upliftी लेक्ष money झाल कर दो जोंग, यदो कि अवड़ की आज घ्र बाना, ऑाल क्यजक जो झाल को रणे अव mogi बाना, क्योंग कि आई आए नड़ को रणेने लाव थारी जगाना, जुड़ को रहते हैं, जुड़ को तो रवड़ को, यद लाव पार भी थे फार संव फड़ को जड़ को रख आज पहार पर रहने वाली महिला हैं, मानि प्रदान मंतिजी कहते हैं कि पाड की जवानी और पाड का पानी पाड के काम नहीं आते हैं, पाड की महिलाओं को भी, आपने सिर पर या आपने हाथ में कंदे पर पानी उठा करके, कितनी सीधी खड़ी चरहाई में पानी लेने के के लिए जाना परता है। इस्ट सियांग जिले के आई जी जे गवर्मन हायर सेकेंडरी स्कूल पासिखात पे और बॉगॉंग छात्र संग द्वारा आई जित नशे से आजादी जागरुपता कारिकर्म में बड़ी संख्या में युवाव ने हिसा लिया। और बॉगॉंग छात्र संग के सचीव सियांग मोयोंग ने युवाव से नशे का सेवन न करने और रास्ट निर्माण में योगदान देने की अपील की। कि ऐख याँ यहां पर campaign करने आया है जो हमारे यूंगर इस्ट्रेट के जो क्लास 10 के यहां पर पराई करने वाले है उन लोगों के साथ हमारे बगॉंग जो पास्रीगाट एरे एं तर्टेट कांसुमेंश्या में हम लोग एंटवी ड्रक्स के एंच काम करें और हम लोगों जो जैसे कि वासे हैं उनके साथ भी हम लोगों ने काम किया और खुद हमारे साथ यह जो ओल बोगों इस्टुरेंट सुझेंट के एंटीड्रक्स चेर्मेन खुद है और उसके बाद हमारे इतने भी यहां के एक्जुकुतिव है हम सब आज यहां एक उमीद लेके आया है जो हमारे इस तरह योंगर जनेरेशन है वो ड्रक्स का सेवन ना करे और तीक तरह से अपना फ्यूचर को बनाए इंटरनेशनल डे अगेंस्ट ड्रग अब्यूस और एलिसीट ट्राफिकिंग के अफसर पर रहिवार को शियों मिजिले के मोनिंग गॉंग टाउन में आयाजित जागरुकता रेली में छात्रों ने सालिया उन्होंने स्लोगन के माधिम से लोगों से नशे का सेवन ना करने की अपील की जीमन को मोर्णोओँ हाची चारड़ब आजी चारड़ब आजी चारड़ब अपर शियांग जिले इंक्योंग में इंटरनेशनल दे अगेंस्ट ड्रॉग अब्यूस एन एलिसी ट्राफिकिंग के अवसर पर रईवार को मीनी माराथन रेसा आयजित की गए नशेट से आजादी पक्वारा के तहट से नो तो ड्रॉग्स और येस टू लाइफ की थीम पर आयजित इस मीनी माराथन में पुलीस कर्मियों साने लोगों विशेश कर चातर ने हिस्सा लिया इस अवसर पर स्लोगन के माध्यम से युवाव से नशे का सेवन न करने और रास्ट्र निर्मान में योगदान देने की अपील की गए होलोंगी एरपोर्ट सीवल अवियेशन मैप में अपनी जगह बनाने की दिशा में अग्रसर है मॉबाइल एर ट्राफिकिंग कंट्रोल टाओर को स्थापित किया जा चुका है जिसे एर ट्राफिक मैनेजमेंट में उपियोग किया जाएगा अद्रोन सिर्फ डिफेंस सेक्टर साथ ही कृशी हेल्थ केर टूरिजम सहीद दूसरे सेक्टर में भी इसका इस्तमाल तेजी से बढ़ रहा है किसानों की आए बढ़ाने और सुदूर इलाकों में मैडिसिन और वैक्सिन पहुँचाने में भी ड्रोन का उपियोग किया जा जानने लगे हैं इन फ्लाइंग रोबोर्ट्स यानि ड्रोन का उपियोग तेजी से बढ़ रहा है और इस क्षेत्र में भविश में असंख्य आउसर है कोविड महामारी के दौरान हमारे सामने एक अनोखी समस्य आई लेकिन ये ड्रोन उसका एक अनूठा समाधान साबित हुए दूर दराज के इलाकों में लोगों तक दवाईया पहुचाने से लेकर सारवजनिक जगहों को सैनिटाइज करने और अनावश्यक भीड़ पर पैनी नजर रखने तक का काम ड्रोन के जरिये हुआ है उरने में सक्षम ये रोबोट, रक्षा, क्रिशी, पानूल प्रवर्तन, निग्रानी, आपातकालीन प्रतिक्रिया, रसद और यहां तक की वीडियो वफोटोग्राफी जैसे कमर्शियल तथा गैर लाभकारी दोनों क्षेत्रों में बदलावना रहे हैं और इसकी वज़ा है उनका बहुग्योगी होना, वो पक्षियों की तरह जल्दी से उनते हैं और जमीन पर कुशलता से उतरते हैं अर्थ विवस्था के विभिनक शेत्रों को जबरदस्त लाभ पहुचाने की क्षमता के अलावा ड्रोन रोजगार और आर्थिक विकास में भी महतोपूर्ण घुमी का निभा सकते हैं इसकी अपार संभावनाओं को महसूस करते हुए भारत सरकार विभिनक शेत्रों में ड्रोन के निर्मान और अनुप्रियोग को प्रोथसाहित कर रही है अगस्त 2021 में भारत ने ड्रोन नियमावली 2021 को पेश किया जिसने ड्रोन के लिए आवश्यक जटिल अनुमोधन की प्रक्रियाओं में बदलाव किया और इसकी प्रमानन प्रक्रिया को तेज कर दिया नए नियमों ने ड्रोन को व्यवसाइक उप्योग में सक्षम बनाया, ड्रोन को वैद बनाया गया और भारत में ड्रोन से जुड़े व्यवसायों को बढ़ावा देने के लिए बाजार को अधिक उदार और ज्यादा अनुकूल बनायागे भारत का श्वानदार स्वाधिन्त संगर्स आधुनिक विश्व की महांतम संगर्सों में से एखे दूर दर्शिन समाचार द्वारा प्रसारित की जा रहे आजादी का सफर में आज हम बात करेंगे स्वतंतरता सेनानी राज नारायन मिश्रा के बारे में आज के कड़ी में हम स्वतंतरता सेनानी राज नारायन मिश्र को याद कर रही हैं जिन्हे 27 जून 1944 को मृत्यू दंड सुनाया गया था उत्तर प्रदेश में लखीमपूर खिरी के भीश्मपूर के निवासी राज नारायन भारत छोडो आंधोलन के सेनानी थे वे 14 अगस्त 1942 को महमूदाबाद रियासत में हुई थानेदार की हत्या में शामिल थे उन्होंने जिले में अंग्रेजी हकूमत के कई प्रतिश ठानों में तोड़ फोड की कारेवाई में भी भाग लिया था और क्रांतिकारी गतिविधियों के लिए गुप्त रूप से हत् प्यार जमा किये थे। उस समय वे गांधी आश्रम के एक कारेकरता के निवास पर ठहरे हुए थे। उन्हें वापस खिरी लाया गया और हत्या और तोड़ फोड के लिए हत्यार खानून के तह मुकदमा चलाया गया। अरुनाचल समाचार के आज के अंक में इतना ही जाने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि कोवीड नाइंटिन के दिशा निर्देशों का पालन करें। मास्क लगाए बार बार हाथ होए और सोसल डिस्टेंसिंग के नियुमों को माने। कोरोना मामारी से बचाओ कि आपका वैक्सिन लगवाना भी जरूरी है अगर आप वैक्सिन लगवाने के पात्र है तो जरूर लगवाए। हम कल फिर हाजर होंगे अरुनाचल और देश दुनिया की खबरों के साथ चल्दे चल्दे आपको बता दे कि आप अरुनाचल समाचार हमारी यूट्यूब चैनल दीरी नियूज अरुनाचल पर भी देख सकते हैं। हम अरुनाचल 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 ओवाने के साथ चल्दे खबरेश दुनाहल मने के भी आपको पर शů जाख हुझा है थाश्यूद